Hello everyone, welcome to Logic Pathshala channel. आज का हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स। आज इस वीडियो में हम नवंबर मंथ के जो भी आपके इंपॉर्टेंट डेज हैं, साथ में उनकी थीम्स को भी हम कवर करने वाले हैं और चिंता ना करें, उन सभी को हम याद करेंगे with the help of memory tricks. जी हाँ, कई बार ऐसा होता है देखिए हम कंफ्यूज हो जाते हैं, याद हमें होता है लेकिन हम ऑप्शंस को देख के कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये जो डे है वो कब सेलिब्रेट किया गया था। तो उसी को हम मेमोरी Tricks से याद करेंगे और बहुत ही ईजी Tricks हम यूज़ करेंगे। लास्ट में हम रिवीजन इसलिए करेंगे फ्रेंड्स कि उन Tricks को कैसे हम अपने एग्जाम में, कैसे हम क्वेश्चन में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, उसको भी हम साथ-साथ में कवर करते चलेंगे। तो ओवरऑल फ्रेंड्स वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी, कंप्लीट देखिएगा। साथ में फ्रेंड्स अब मंथली Current Affairs की वीडियो भी आपको मिलना स्टार्ट हो जाएँगी, तो उसके लिए बिल्कुल निश्चिंत रहें, सभी वीडियोस मिलेंगी और जितने भी वीडियोस आपको मिलती हैं उन सभी की जो पीडीएफ्स हैं फ्रेंड्स आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएँगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अदरवाइज़ आप लोग डायरेक्टली भी टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं लॉजिक पाठशाला 16, जिससे आपको ग्रुप मिलेगा, आप इसे ज्वाइन ज़रूर करें, सभी पीडीएफ यहाँ पे आपको मिल जाएँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए छोटी सी बात यह है कि नवंबर को हम लोग ध्यान कैसे रखेंगे, क्योंकि हर एक महीने के लिए हमें कोई ना कोई हिंट ज़रूर लेनी है, क्योंकि डेट को तो हम रिलेट कर सकते हैं लेकिन हम मंथ को कैसे रिलेट करें। तो देखिए नवंबर मंथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट डे आता है चिल्ड्रन डे। ये आप सभी को ज़रूर ज़रूर याद होगा कि 14 नवंबर को होता है आपका चिल्ड्रन डे। तो हम लोग चिल्ड्रंस को रिलेट कर सकते हैं, यानी बच्चों को लेके हम इस ट्रिक बना सकते हैं, या फिर नवंबर से हमारा नाव भी बन सकता है। दोनों Tricks को हम यूज़ करेंगे। जहाँ भी हमारा नाव या बच्चों से रिलेटेड हमने कोई ट्रिक यूज़ करी, it means हम बात कर रहे हैं नवंबर मंथ की। तो ऐसे ही हम हर एक मंथ के लिए कुछ ना कुछ हिंट लेते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं first of November world vegan day, विश्व शाकाहारी दिवस मनाते हैं और इसकी थीम क्या है, फ्यूचर नॉर्मल। और फर्स्ट नवंबर को ही कर्नाटक का फॉर्मेशन डे भी होता है, जिसे हम राज्योत्सव दिवस के नाम से भी जानते हैं। कर्नाटक की बात करते हैं तो फ्रेंड्स ये स्टेट की फॉर्मेशन हुई थी फर्स्ट नवंबर 1956 को with the passage of the state reorganisation act के तहत। तो फ्रेंड्स दोनों को चलो मैं आपको रिवाइज़ करा देती हूँ। अब देखो आप इसे ऐसे याद कर सकते हो कि एक बच्चा है, बच्चे को चलिए हिंट ले लेते हैं कि वो ना वीगन फूड खाने में बहुत ही नाटक कर रहा है। तो एक बच्चा है, हमने एक बच्चे की बात कर रहे हैं, तो एक से हमारी एक तारीख हो गई, बच्चे की बात हो रही है, it means हम नवंबर की बात कर रही हैं, और वो वीगन फूड यानी शाकाहारी फूड खाने में नाटक कर रहा है, नाटक से हमारा हो जाएगा कर्नाटक। तो इस तरीके से आप थोड़ी सी आपको ना हिंट को विजुलाइज करना है। अगर आप हिंट की एक पिक्चर अपने दिमाग में क्रिएट कर लोगे तो वो आपको हिंट ईजी लगेगी, नहीं तो आपको फिर वो हिंट भी टफ लगने लगेगी। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखें।
नेक्स्ट हमारा डे है फिफ्थ ऑफ नवंबर। कौन सा दिन आता है? वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे। इसकी जो थीम रही वो क्या है? Asia Pacific early warning and early action before every tsunami. तो सुनामी के बारे में ही जागरूकता देखिए इस टाइम इस दिन क्रिएट की जाती है। अब देखो सुनामी, अब सुनामी से आप नाव को बहुत जल्दी रिलेट कर पाएंगे, तो यहाँ हम नाव को ही लेके चलते हैं कि आप मान लीजिए एक बच्चा है, एक बच्चे को ही ले लेते हैं, चले कि अब नाव में वो घूम रहा है, अचानक एक वार्निंग आ गई कि पाँच घंटे में सुनामी आने वाली है। तो अब क्या होगा, अभी जल्दी जल्दी आप जाओगे और तैयारी करने लगोगे। तो पाँच घंटे के लिए वार्निंग आ गई कि पाँच घंटे बाद सुनामी आ सकती है, तो पाँच से हमारा हो जाएगा फिफ्थ ऑफ नवंबर। नेक्स्ट हमारा डे है six November, international day for preventing the exploitation of the environment in war and armed conflict. कि जैसे आप देखते हैं युद्ध हो जाता है या फिर आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, भाई लड़ाई झगड़ा हो जाता है, तो पर्यावरण को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। इसी को रोकने के लिए ये दिन जो है ऑब्जर्व किया जाता है और इस दिन की स्थापना की गई थी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा। अच्छा, आप लोग मुझे कमेंट करके ये बताएं कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की स्थापना कब हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। तो इतना तो आप लोग कर सकते हैं, ज़रूर बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में। अच्छा, अब इसको कैसे हम लोग देखो ध्यान करेंगे। अब जैसे वॉर हो जाती है या लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो देखिए आपस में लड़ रहे हैं ठीक है, लेकिन उससे एनवायरनमेंट को अगर नुकसान पहुंच रहा है तो वो बहुत ही गलत बात है। तो आप देख रहे हैं या एक बच्चा ऐसा देख रहा है कि बताइए तो आपस में लड़ रहे हैं, एक तो लड़ रहे हैं, ऊपर से एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो वो क्या बोल रहा है, वो कह रहा है कि छी छी कितनी गलत बात है कि आपस में लड़ भी रही हो और एनवायरनमेंट को भी नुकसान पहुंचा रहे हो। तो छी छी से हमारा हो गया छः। और ये बात बोल कौन रहा, एक बच्चा बोल रहा है। सोचिए उसके अंदर समझ है, लेकिन लोगों के अंदर ये समझ नहीं आ रही है, एक बच्चे के अंदर समझ है। ये चीज़ को आप इमेजिन करो कि एक बच्चा सामने खड़ा हुआ है, सब देख रहा है। तो हमारी बात हो रही है नवंबर महीने की। नेक्स्ट हमारा है सेवेंथ ऑफ नवंबर। हम दो दिन इस दिन ऑब्जर्व करते हैं, कौन कौन से? इन्फेंट प्रोटेक्शन डे, शिशु संरक्षण दिवस और वर्ल्ड कैंसर अवेयरनेस डे। देखिए 2014 के में नेशनल कैंसर जो अवेयरनेस डे है ये स्टेबलाइज किया गया था। इसे करेंगे हम नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको हम लोग सही करके देंगे आपको। तो 2014 में national cancer awareness day stabilise किया गया था, जो हमारे फॉर्मर हेल्थ मिनिस्टर थे डॉक्टर हर्षवर्धन जी के द्वारा, ताकि लोग इस सिचुएशन के बारे में अवेयर हो सके। तो अब हम इसे याद कैसे करेंगे? देखिए कैंसर को हम लोग चलिए रिलेट करेंगे कि हम कैंसर से हम क्या कर सक, क्या करना है, हमें बच्चों को प्रोटेक्ट करना है। तो उसके लिए हमें एक साथ जो है वो अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी। कैसे फैलानी पड़ेगी? एक साथ मिलकर अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी, ताकि हम बड़ों को तो देखिए अवेयर करते ही करते हैं, बच्चों को भी हम उससे प्रोटेक्ट कर सकें। तो सात मतलब हो गया सात, सात से सात बन जाएगा। और किसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं हम? बच्चों को। यहाँ पे हम इन्फेंट की भी बात कर लेते हैं, तो बच्चे यानी हमारी नवंबर महीने की बात हो रही है। और प्रोटेक्ट से प्रोटेक्शन डे हो गया इन्फेंट, और कैंसर से नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे हो गया। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट डे है eighth of November, national international day of radiology जो है फ्रेंड्स इस दिन आपका सेलिब्रेट किया जाता है। और इसकी जो थीम रही है उसको भी ध्यान रखेंगे, radiologist and radiographers supporting patients. तो ये फ्रेंड्स इसकी जो है वो थीम रही है। अब इसको इसी के साथ वर्ल्ड अर्बनिज्म डे भी जो है इस दिन मनाया जाता है। और ये दिन की जो स्थापना थी वो 1949 में की गई थी by the late professor Carlos Maria della Paolera के द्वारा। अब देखो याद हम कैसे रखेंगे, तो रेडियो पर, अब हम रेडियो से ही इसको लेके चलेंगे कि रेडियो पर आठ बजे जो है अर्बनिज्म के बारे में जो है प्रोग्राम आता है, तो सबको बताया जा रहा है। तो आप इसको ईजिली ऐसे दिमाग में रिलेट कर लीजिए कि रेडियो पर एक प्रोग्राम अर्बनिज्म के बारे में आता है, कब आता है? आठ बजे। और बच्चों को प्रोग्राम देखना बहुत ज़रूरी है ताकि वो शहरीकरण के बारे में भी सीख सकें। ठीक है, तो ऐसे हम इसको रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट डे है ninth of November, national legal services day. और नाइन्थ नवंबर को ही उत्तराखंड का फाउंडेशन डे होता है। एक एक करके बात करते हैं। तो देखिए अगर हम बात करते हैं नेशनल लीगल सर्विसेज डे की, तो जो लीगल सर्विसेज डे है ये पहली बार स्टार्ट हुआ था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा 1995 में। देखिए सबसे पहली बार जो है वो ये शुरू हुआ था। अगर बात करें उत्तराखंड के फाउंडेशन डे की, उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुई थी और उत्तर प्रदेश से अलग होकर ये एक नया राज्य बना था। ये हमें छोटी सी बात ध्यान रखनी है। तो 9 नवंबर को हम ऐसे रिलेट कर सकते हैं, देखिए कि लीगल सर्विस, अब आपको पता है कि बच्चों के लिए भी बहुत सारे कानूनी अधिकार हैं और बहुत सारी ऐसे हेल्पलाइन नंबर भी हैं कि अगर बच्चों के खिलाफ कुछ गलत चीज़ होती है तो आप उसमें कॉल कर सकते हैं। तो बहुत सारी लीगल सर्विसेज भी बच्चों को दी गई हैं। अब आप किसी भी चीज़ के लिए उन्हें नो या कह लीजिए आप मतलब उनके साथ कुछ गलत नहीं कर सकते, तो नहीं को हम बोलते हैं नो, है ना। तो नो, आप कुछ भी गलत नहीं कर सकते बच्चों के खिलाफ। तो 9 नवंबर हो गया हमारा नेशनल लीगल सर्विसेज डे। अगला हमारा इंपॉर्टेंट डे है world science day for peace and development. Short में वर्ल्ड साइंस डे भी आ सकता है लिखा हुआ। ये आपका 10 नवंबर को मनाया जाता है और इसकी थीम रही है basic sciences for sustainable development. देखिए अगर हम इस दिन की बात करते हैं तो यूनेस्को के द्वारा 2001 में जो है इस दिन को प्रोक्लेम किया गया था और इसे पहली बार सेलिब्रेट किया गया था 2002 में।
अब याद करना, अब देखिए अब आपको देखें तो बच्चे जो हैं बहुत सवाल पूछते हैं, स्पेशली अगर हम साइंस की बात करें तो उनके पास इतनी क्वेरीज होती हैं, उनका मतलब इतना माइंड चलता है ना कि ये कैसे हुआ, वो क्यों हुआ, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो बच्चे जो हैं वो दस दस सवाल पूछने पड़ पूछते हैं रिलेटेड टू साइंस, और हमें उन्हें बस करना पड़ता है कि बस भैया बहुत हो गया। क्यों बच्चे ही पूछेंगे, इतना तो नहीं बड़े नहीं, लेकिन बच्चे ज़्यादा सवाल पूछते हैं। तो 10 या बस दोनों से आप 10 को रिलेट कर सकते हो, और बच्चों की बात हो रही है, इट मीन्स हम नवंबर महीने की बात कर रहे हैं। इसके बाद है इलेवेंथ ऑफ नवंबर, जिस दिन होता है national education day. Important day है देखिए राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। इसकी जो थीम रही है वो है friends changing course transforming education. और इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी की, जो कि आफ्टर इंडिपेंडेंस हमारी इंडिया के पहले एजुकेशन मिनिस्टर रहे थे। 1947 से लेके ये 1958 तक रहे थे हमारी इंडिया के एजुकेशन मिनिस्टर। याद रखिएगा। अगर आपको ध्यान हो 21 आर्टिकल का जो ए है वो राइट टू एजुकेशन को बोलता है, ये भी थोड़ा सा आप लोग थोड़ा ध्यान रखें। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि एजुकेशन मिनिस्ट्री किसके पास है, तो ये है धर्मेंद्र प्रधान जी के पास। अब याद कैसे करेंगे, देखिए एजुकेशन में अगर हम बात करें तो बच्चे एक एक करके तो एजुकेशन में आगे बढ़ते हैं। ऐसा तो नहीं कि जैसे ही आप पैदा हुए आपने तुरंत सब कुछ सीख लिया, नहीं, एक एक करके आप सीढ़ी चढ़ते, एक एक करके आप पड़ाव को पार करते हो और आगे बढ़ते जाते हो। तो यही हमें एजुकेशन सिखाता है और एजुकेशन में हम यही सीखते हैं, एक एक करके आगे बढ़ना। तो एक एक से हमारा ग्यारह हो गया, और बच्चे क्या करते हैं जब छोटे से सीखेंगे तो आगे बढ़ते रहेंगे। तो इस तरीके से हमारा इलेवेंथ ऑफ नवंबर को होता है नेशनल एजुकेशन डे। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड निमोनिया डे और पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे। ये दोनों कब आते हैं आपके 12 नवंबर को। सबसे पहले बात करते हैं विश्व निमोनिया दिवस की, तो इसकी थीम क्या है, निमोनिया अफेक्ट्स एवरीवन। और वर्ल्ड निमोनिया डे जो है ये पहली बार जो है 2009 में इसको सेलिब्रेट किया था और इंडिया ने जो निमोनिया को एलिमिनेट करने का टारगेट रखा है वो कब तक का है, 2025 तक का टारगेट रखा है। तो ये तो हो गई थोड़ी बेसिक बात। अब हम इसे याद कैसे करेंगे, देखिए याद करने का तरीका ये है कि आप देखते हैं कि बच्चों को निमोनिया बहुत जल्दी हो जाता है, सबसे जल्दी एकदम उनको ठंड लग जाती है, उनको निमोनिया एकदम हो जाता है। तो इसके बारे में देखिए कि 12 बजे जो है वो एक ब्रॉडकास्ट किया गया है कि किस तरीके से हम बच्चों को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, बच्चों को निमोनिया से सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो 12 बजे इस चीज़ की ब्रॉडकास्टिंग होती है, ऐसा कुछ प्रोग्राम आता है जिसमें कुछ चीज़ें बताई जाती है कि बच्चों को कैसे हम निमोनिया से बचा सकें। और जो पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे है ये दिन कमेमोरेट करता है। इस दिन महात्मा गांधी जी ने विजिट किया था All India Radio Delhi, All India Radio Delhi में 1947 में, तो उसी दिन को कमेमोरेट करता है पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे। अगला है friends 13 November world kindness day और इसकी थीम क्या है, be kind Whenever is possible. तो फ्रेंड्स, वर्ल्ड काइंडनेस डे जो है वो ये मनाया जाता है तेरह नवंबर को। ये इंट्रोड्यूस किया गया था 1998 में और पहली बार ये ऑब्जर्व किया गया था 2009 में। ध्यान रखिएगा, इंट्रोड्यूस करना और मनाना दो चीज़ अलग-अलग होती हैं, ठीक है। अब याद कैसे करेंगे? अब आपको पता है कि दयालुता की जहाँ बात आती है तो बच्चे बहुत दयालु होते हैं, मतलब बच्चों से मासूम अगर हम कहें तो कोई नहीं है। बच्चों में तेरा मेरा की भावना नहीं होती है ना, कि ऐसे नहीं, बच्चे सभी के साथ बहुत, अगर हम देखें तो बच्चे जब खेलते हैं तो सभी के साथ खेलते हैं, चाहे वो लड़ाई झगड़ा करें, लेकिन वो चीज़ उनके अंदर वो भावना नहीं होती है, है ना। तो तेरा मेरा नहीं करते बच्चे, तेरा से हम तेरह याद करेंगे क्योंकि उनके अंदर बहुत ज़्यादा काइंडनेस होती है। नेक्स्ट देखिए फोर्टीन नवंबर, जिस दिन को ही हम रिलेट कर रहे हैं, ये सभी को याद है, एज अ चिल्ड्रन डे के तौर पर फोर्टीन नवंबर जो है सेलिब्रेट किया जाता है। और ये दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की। तो बेसिक से क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये चीज़ें हमें याद होनी चाहिए कि ऐसे भी पूछ सकते हैं कि किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है बाल दिवस पे, इसको बाल दिवस भी आपको इंग्लिश में लिखा सकता है। तो सिंपल सी बात है, इंडिया के पहले प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के, तो इसको तो मुझे याद कराने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखिए फोर्टीन नवंबर को ही वर्ल्ड डायबिटीज़ डे भी होता है, यानी विश्व मधुमेह दिवस। और थीम क्या है इसकी? एक्सेस टू डायबिटीज़ केयर। अच्छा, जैसे फोर्टीन नवंबर हमारा क्या हुआ, चिल्ड्रन डे, तो हम सेलिब्रेट करते हैं। आप जैसे स्कूल्स में भी होते हो तो प्रोग्राम्स होते हैं, या फिर कहीं भी बच्चों को हम टॉफ़ीज़ वगैरह देते हैं, उनके लिए गिफ्ट लेके जाते हैं, तो टॉफ़ीज़ यानी मीठा, और मीठे को हम डायबिटीज़ से रिलेट कर सकते हैं, ऐसे आप लोग इसे रिलेट कर पाओगे। फिफ्टीन नवंबर झारखंड का फाउंडेशन डे होता है। झारखंड बना था फिफ्टीन नवंबर 2000 को। बिहार रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत ये बिहार से अलग हुआ था और 28 नंबर का स्टेट बना था इंडिया का। 16 नवंबर को होता है इंटरनेशनल डे ऑफ टॉलरेंस। तो ये कब होता है फ्रेंड्स? 16 नवंबर को यूनेस्को ने जो है इस दिन को डिक्लेयर किया था 1995 में। और 16 नवंबर को ही आपका नेशनल प्रेस डे भी होता है। और नेशनल प्रेस डे की जो थीम है वो क्या है? The media's role is national building. तो ये हमें याद रखना है। अब इसको हम रिलेट कैसे करेंगे, चलिए। तो अच्छा, ऐसे आप रिलेट कर सकते हो कि स्टूडेंट्स है जो कि एक बच्चा है जो कि 16 साल का हो गया है, तो वो प्रेस में काम करना चाहता है, प्रेस यानी मीडिया में काम करना चाहता है। अब जब वो मीडिया में काम करना चाहेगा तो आपने देखा होगा कि मीडिया वालों को बहुत कुछ टॉलरेट भी करना होता है, तो उसको भी बहुत सारी टॉलरेंस करना सीखना पड़ेगा, चीज़ों को बारे में सहन करना सीखना पड़ेगा, तो वो भी धीरे धीरे सीखेगा। तो लेकिन उसकी इच्छा है कि वो प्रेस में काम करे। तो एक आप एक इमेजिन करो, आप एक विजुलाइज करो इस स्टोरी को, एक, एक बच्चा है जिसका ये सपना है कि वो प्रेस में काम करे, तो काफ़ी सारी चीज़ें वो टॉलरेट करना सीख रहा है क्योंकि उसको प्रेस में काम करने के लिए इस चीज़ की आदत डालनी पड़ेगी। अगला है 17 नवंबर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे और इस दिन एनिवर्सरी होती है। नाजी अटैक हुआ था देखिए इस दिन यूनिवर्सिटी ऑफ प्राग में 1939 में, उसी दिन का जो है वो एक एनिवर्सरी होती है, उसी को कमेमोरेट करता है ये दिन। और 17 नवंबर को ही आपका आता है नेशनल एपिलेप्सी डे और इसकी थीम रही है there is no name without me. अब दोनों दिन को हम लोग चलिए थोड़ा सा रिलेट कर लेते हैं। स्टूडेंट्स डे से आप ऐसे याद कर सकते हो कि स्टूडेंट्स जो है ना, स्टूडेंट्स देखो स्टूडेंट्स से आप सिंपली बच्चे रिलेट कर सकते हो, तो नवंबर महीने रिलेट हो जाएगा कि एपिलेप्सी जो है यानी जो मिर्गी है वो उनके लिए कैसा है, वो उनके लिए ख़तरा हो सकता है, है ना। अब भी स्टूडेंट्स पढ़ाई करते हैं, आगे फ्यूचर की बात, फ्यूचर पे अपना फोकस करते हैं, तो अगर उन्हें एपिलेप्सी की बीमारी होगी तो ख़तरा है उनके लिए, और ख़तरा मीन्स हमारा हो गया सत्रह। अगला इंपॉर्टेंट डे है 19 नवंबर वर्ल्ड टॉयलेट डे, जिसकी थीम है मेकिंग the invisible visible. तो इसका मतलब उद्देश्य क्या है, देखिए हर किसी के लिए वाटर और सैनिटेशन करना 2030 तक के लिए टारगेट रखा हुआ है। और 19 नवंबर को ही इंटरनेशनल मेंस डे भी होता है और इंटरनेशनल मेंस डे की जो थीम रखी गई है फ्रेंड्स वो है हेल्पिंग मैन एंड बॉयज़। अब देखो 19 से अगर हम बात करें, जब हम 18 साल के हो जाते हैं तो उसके बाद में 18 साल के बाद यानी हम 19 साल की बात कर रहे हैं, तो उसके बाद बच्चे के अंदर एक ऐसी बड़ों वाले अडल्ट वाली भावना आ जाती है कि अब तो हम 18 प्लस हो गए हैं, तो उनके अंदर ना एक मेंस वाली भावना आ जाती है। आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है, तो थोड़ा सा ऐसे आप इसको रिलेट कर सकोगे। नेक्स्ट है ट्वेंटी नवंबर, बीस नवंबर को यूनिवर्सल चिल्ड्रंस डे होता है यानी सार्वभौमिक बाल दिवस, और इसकी थीम क्या है, inclusion for every child. Universal children's day जो पहली बार मनाया गया था 1959 में जो है पहली बार इसे मनाया गया था। अब देखो इसको चिल्ड्रन डे से रिलेट नहीं करना, चिल्ड्रन डे था हमारा 14 नवंबर जो हम इंडिया में सेलिब्रेट करते हैं, ये यूनिवर्सल चिल्ड्रंस डे है। तो यूनिवर्सल को हम एक तरीके से विश्व भी बोल, विश्व वाला भी बात कर सकते हैं, और विश्व से आप हम थोड़ा सा बस यानी 20 को रिलेट कर पाओगे, तो इसलिए 20 नवंबर इसको ध्यान रखिएगा कि अगर यूनिवर्सल लग गया तो 20, वरना चिल्ड्रन डे आपका होता है 14 को। ट्वेंटी नवंबर को world day of remembrance for road traffic victims ये दिन भी मनाते हैं और इसकी थीम क्या है, जस्टिस। नेक्स्ट हमारा है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर जिस दिन आता है वर्ल्ड टेलीविज़न डे, और थीम क्या है इसकी, थीम है फ्रेंड्स इसकी अटेंशन। अच्छा, यहाँ से आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो टेलीविज़न ट्वेंटी वन से आप क्या बना सकते हो? देखो ट्वेंटी वन आपकी मैरिजेबल एज है, अब तो बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों की ट्वेंटी वन एज है, तो आप ऐसे करो कि बच्चे की ट्वेंटी वन एज में शादी हुई और वो अपनी शादी की जो वीडियो है वो कहाँ देख रहे हैं, भाई बड़े स्क्रीन पर देखने का तो मज़ा अलग है, तो वो देख रहे हैं कहाँ पे, टेलीविज़न पे। हो गया, टीवी रिलेट हो गया ट्वेंटी फर्स्ट से। उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को आता है international day for elimination of violence against women. ये कब होता है आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर। इसकी थीम जो है वो है friends unite activism to end violence against boys against women and girls. तो ये इसकी थीम भी रही है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स कि इसको हम कैसे रिलेट कर सकते हैं, तो आप एक स्टोरी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। जैसे ट्वेंटी फर्स्ट में जैसे किसी बच्चे की शादी हो गई तो स्टार्टिंग में सब सही चल रहा है, लेकिन शादी के फिर कुछ साल के बाद वॉयलेंस शुरू हो गया। और हम देखते हैं कि कई बहुत ऐसे केसेस होते हैं, रिपोर्ट्स भी ये कहती हैं कि बहुत केसेस में शादी के बाद वॉयलेंस वुमेंस के अगेंस्ट शुरू हो जाता है, किसी भी चीज़ को लेके हो सकता है। तो शादी के कुछ साल बाद ही वॉयलेंस शुरू हो गया और हम कुछ साल की बात क्या करें, चार साल बाद की बात ही कर लेते हैं चलिए, ताकि हम ट्रिक्स को भी रिलेट कर सकें। तो पच्चीस साल जब वो उसकी पच्चीस साल हुई बच्चे की, तो जो लड़की है, जो वाइफ है, उसके अगेंस्ट में वॉयलेंस स्टार्ट हो गया। ऐसे इसको आप लोग रिलेट कर सकते हो। ट्वेंटी सिक्स नवंबर को आता है नेशनल मिल्क डे और ये दिन कमेमोरेट करता है birth anniversary of doctor Verghese Kurien. इनकी बर्थ एनिवर्सरी को डॉक्टर वर्गीस कुरियन को father of India's white revolution ये इनको कहा जाता है और इनका निक नेम भी है, इनको कहा जाता है मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से ये बहुत ही ज़्यादा फेमस थी। अब याद हम ऐसे कर सकते हैं कि बचपन में क्या होता है ना, दूध पीने में बहुत कुछ बच्चे ऐसे होते हैं नाटक बहुत दिखाते हैं, जिसमें मैं भी एक आती हूँ, ठीक है। तो कई सारे ऐसा होगा, आपके साथ भी केसेस होगा कि दूध पीने में बहुत ज़्यादा नाटक होता है, तो फिर क्या होता है भाई, आपकी पिटाई भी पड़ी, क्योंकि भाई दूध बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, सभी के लिए दूध बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन बड़े होकर हमारे अंदर समझ आ जाती है, अगर हमें नहीं भी अच्छा लगता तो हम पी लेते हैं, लेकिन बचपन में हमें समझ नहीं होती। तो फिर क्या होता है, फिर आपकी पिटाई पड़ती है, यानी आपके एक गाल पे थप्पड़ पड़ेगा और आप पी लोगे, तो वो क्या होता है आपके छप जाता है, तो छप से आपका हो जाएगा छब्बीस। और फिर जब भी ऐसा नाटक दिखाने की बात आएगी तो वो आपको याद रहेगा कि भाई दूध नहीं पियेंगे चांटा पड़ सकता है, तो बेटर ये क्या है दूध पी लो। ऐसे आप इसे हंस हँसी मजाक में रिलेट कर सकते हो। छब्बीस नवंबर को वेरी इंपॉर्टेंट डे, जो कि हर किसी को याद होगा, कॉन्स्टिट्यूशन डे ऑफ इंडिया यानी भारत का संविधान दिवस होता है। इस दिन जो है वो हमारे संविधान को अडॉप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के द्वारा।
26 नवंबर 1949 को। और ये लागू कब हुआ था हमारा संविधान? 26 जनवरी 1950 को, जिस दिन हम मनाते हैं रिपब्लिक डे यानी गणतंत्र। अब मैंने आपको बोला था कि हम रिवाइज भी ज़रूर करेंगे, तो चलिए रिवीजन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, देखिए, वर्ल्ड काइंडनेस डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो काइंड कौन होते हैं भाई? सबसे ज़्यादा काइंड तो बच्चे ही होते हैं, क्योंकि बच्चों के अंदर तेरा मेरा वाली भावना नहीं होती। तो तेरह से हमारा हो गया तेरह, यानी थर्टीन नवंबर को वर्ल्ड काइंडनेस डे होता है। नेक्स्ट है, on which date infant protection day is being observed. देखिए, प्रोटेक्ट की बात कब हो रही थी कि हमें कैंसर से बच्चों को प्रोटेक्ट करना है और उसके लिए हमें एक साथ मिलके अवेयर करना है सबको। तो एक साथ से क्या हो गया, सात और नवंबर। तो आप Tricks को ऐसे ही यूज़ कर पाओगे, बहुत ईजी है देखिए Tricks को यूज़ करना। उसके बाद क्या था, on which date international day of radiology is being observed. तो रेडियोलॉजी वाला डे कब हमने बताया था कि रेडियो पर एक प्रोग्राम की बात हमने करी थी और वो प्रोग्राम कब आता है, आठ बजे। किस चीज़ के बारे में? अर्बनिज्म यानी शहरीकरण के बारे में। तो दो दिन होते हैं, आठ नवंबर को इंटरनेशनल डे ऑफ रेडियोलॉजी और आता है अर्बनिज्म डे, दोनों हमें याद रखनी है। अगला आता है फ्रेंड्स वर्ल्ड वीगन डे। तो वीगन शाकाहारी, सबसे पहले ही हमने बात की थी कि ये बच्चा जो है वो वीगन फूड खाने में नाटक कर रहा है। तो फर्स्ट नवंबर आपका आता है वर्ल्ड वीगन डे। और नाटक से हमने कर्नाटक भी बनाया था, तो कर्नाटक का जो फॉर्मेशन डे है जिसे हम राज्योत्सव दिवस भी कहते हैं, ये भी आपका फर्स्ट नवंबर को होता है। उसके बाद है वर्ल्ड निमोनिया डे। देखिए, बच्चों को निमोनिया की समस्या बहुत जल्दी हो जाती है, तो बच्चों को हमें क्या करना है, निमोनिया से बचाना है। तो 12 बजे एक ब्रॉडकास्ट आता है कि कैसे बच्चों को निमोनिया से बचा सकें। तो पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे और वर्ल्ड निमोनिया डे, ये दोनों ही आपके आते हैं 12 नवंबर को। इसके बाद वर्ल्ड डायबिटीज़ डे। अच्छा, डायबिटीज़ कब हुई? जब हमने मीठा खाया, कुछ सेलिब्रेट हुआ होगा तभी हमने मीठा खा रहे हैं, तो सेलिब्रेट की बात हो रही तो यानी चिल्ड्रंस डे। और कब होता है? फोर्टीन नवंबर, बिल्कुल सही। तो आप देख सकते हैं कि ट्रिक से आप बहुत ही एकदम चंद सेकंड्स में चीज़ों को आंसर मार्क कर सकते हो। नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे, तो कैंसर से हमें प्रोटेक्ट करना है, उसके लिए हमें एक साथ आना है। तो ये तो हमारा वही हो गया आपका सेवेंथ ऑफ नवंबर को, जिस दिन इन्फेंट प्रोटेक्शन डे भी आपका मनाया जाता है। उसके बाद आता है नेशनल एजुकेशन डे। तो एजुकेशन क्या करता है, हमें एक एक करके आगे बढ़ाता है ना, ऐसा तो नहीं कि आप एक से सीधे हंड्रेड पहुंच गए, नहीं, आप एक एक करके हंड्रेड पे पहुंचोगे। एक एक करके मतलब हो गया इलेवेंथ ऑफ नवंबर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने किस तरीके से बहुत ईजी वे में सभी इंपॉर्टेंट डेज़ को याद कर लिया है। मैं आशा करती हूँ कि इन Tricks से आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। अगर आप डायरेक्ट भी करना चाहते हैं तो आपकी इच्छा है कि आप कैसे याद करें। अगर आपको नहीं हो रहे हैं डेज़ डायरेक्ट याद तो आप इजीली इन Tricks से याद कर सकते हो।
बहुत फ़नी Tricks हैं, बहुत ईजी हैं, लेकिन तब तक जब आप उनकी इमेज अपने माइंड में बना लेंगे, अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो आपको Tricks टफ लगेंगी। तो आप सोचें क्या हम स्टोरी क्रिएट कर रहे हैं जिससे हम याद कर सकें, और आप अपनी Tricks भी यूज़ कर सकते हैं जैसा आपको सही लगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी है, वीडियो अच्छी लगी है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में मदद करें, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलेंगे आप लोगों से अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.